मोरबी में जो पुल टूटा है उसकी मरम्मत की जिम्मेदारी मिली थी Oreva ग्रुप को। इस वक्त ABP News आपको लेकर आया है अहमदाबाद में Oreva ग्रुप के उसी हेडक्वार्टर पर, और यहाँ पर अब तक जो है कोई जवाब इनका सामने नहीं आया। चलिए आपको सीधे लेकर के चलते हैं इस Oreva हाउस में। ये वो Oreva हाउस है जहाँ पर इसका हेड ऑफिस है और जहाँ पर जो इसके अधिकारी हैं वो बैठते हैं। तो फिलहाल ये पूरी जो बिल्डिंग है ये Oreva हाउस के नाम से ही जानी जाती है और जब आप आगे बढ़ते हैं तो बिल्डिंग में अंदर जाने का रास्ता है। हम आपको लेकर के चल रहे हैं उसी रास्ते पर और कोशिश करते हैं कि यहाँ पर अगर कोई भी है तो उससे बात कर सकें। तो फिलहाल देखिए क्या हुआ है, बंद है गेट?
हाँ बंद है वो तो दो तीन दिन हो गया है।
कब से बंद है? क्या हुआ, कोई है ही नहीं यहाँ पर?
वो है नहीं
देखिए यहाँ पर तो है
दो तीन दिन से बंद हुआ है।
दो तीन दिन से बंद हुआ है। वैसे तो खुलता होगा ना?
खुलता है पर अभी तो खुलता नहीं है। कहाँ भाग गए वही पता नहीं चलता है।
कहाँ भाग गए मतलब? क्यों, कब से क्यों भाग गए पता है कुछ?
मैं तो दो तीन दिन से वो पता नहीं क्यों बंद है।
देखिए ये जो है Ajanta manufacturing private limited, Ajanta transitor transistors, Ajanta energy private limited, Energia Ajanta infra project limited और Oreva एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड। ये तीसरी मंजिल पर ये तमाम दफ्तर हैं, लेकिन अब फिलहाल यहाँ पर बंद है। अमूमन ऐसा होता नहीं है क्योंकि इतनी बड़ी कंपनी है, लिहाजा इसके जो कई कर्मचारी हैं वो यहाँ पर बैठते हैं, कई अधिकारी हैं वो यहाँ पर बैठते हैं, लेकिन फिलहाल ये बंद है। कुछ पता है मोरबी की जो घटना हुई थी उसमें इन लोग ये कंपनी शामिल है, पता कुछ ऐसा?
वो तो पता नहीं है, वो तो मोरबी के कुछ घटना वो तो हमको पता नहीं, पर साला ये बंद है इसीलिए पता है।
ये ये बंद है। वैसे ये बंद ऐसे ही रहता है नहीं?
ना बंद नहीं रहता, चालू रहता है।
चालू रहता है और हमेशा यहाँ पर स्टाफ रहता है, गार्ड वार्ड भी आज तो नहीं है।
हम्म। हाँ स्टाफ रहता है ना। नहीं ना तो गाड़ बाड़ कुछ नहीं, दिवाली पे छुट्टी पे सब चले गए।
नहीं, दिवाली पे छुट्टी के बाद तो अब तो खुल जाना चाहिए था, पूरी मार्केट खुल गई,
पता नहीं क्यों खुला नहीं।
पता नहीं क्यों खुला नहीं है। देखिए ये Oreva कंपनी का दफ्तर है और फिलहाल जो है यहाँ पर कोई नहीं है। जो आस पड़ोस के लोग हैं उनका ये कहना है कि पता नहीं क्यों खुला नहीं, क्योंकि ये तो अमूमन जो है खुल जाता है दफ्तर। लेकिन अगर हम इसके आपको जो है बिल्डिंग की तस्वीरें दिखाएं चारों तरफ, तो इस वक्त यहाँ पर जो तस्वीरें हैं वो यही बयां कर रही हैं कि ना तो कोई अधिकारी है ना ही कोई कर्मचारी है, यहाँ तक कि किसी गार्ड को भी यहाँ पर नहीं रखा गया है, एक भी गार्ड नहीं है। बिल्डिंग के चारों तरफ अगर हम आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं सहयोगी कैमरा पर्सन मान की मदद से, देखिए ये बिल्डिंग के चारों तरफ जाने का हिस्सा है और यहाँ पर कोई गार्ड भी नहीं है। एक और सीढ़ी यहाँ पर है, कोशिश करते हैं, आइए मान, कोशिश करते हैं हम देखें अगर ये कहीं कोई रास्ता खुला है। हालांकि हालत देख करके लगता नहीं है ये रास्ता खुला होगा, लेकिन फिर भी ABP News सवाल पूछ रहा है कंपनी से, लिहाजा उसका पक्ष जानना ज़रूरी है क्योंकि कंपनी से जुड़े हुए कुछ अधिकारियों और कर्मचारियों को हिरासत में लिया गया, गिरफ्तार किया गया है। लेकिन देखिए ये रास्ता भी बंद है, ये एक दूसरा रास्ता जो बिल्डिंग में जाने का ये भी बंद है। यानी कि Oreva जो हाउस है इसके तमाम रास्ते बंद हैं। ऐसा लग रहा है यहाँ पर तो कई दिन से सफाई भी नहीं हुई है। हालांकि शुरुआत में बताया गया था कि दिवाली की वजह से दफ्तर बंद था, लेकिन अब तो तमाम बाज़ार खुल रही हैं, यहाँ पर जो शोरूम्स हैं वो खुल रहे हैं, लेकिन Oreva का हाउस जो मेन बिल्डिंग है, जो मेन दफ्तर है, जहाँ पर तमाम जो है कंपनी के कर्मचारी काम करते हैं, अधिकारी मौजूद रहते हैं, वहाँ पर कोई नहीं है। बिल्डिंग का पूरा चक्कर हम ले चुके हैं और यहाँ पर कोई नहीं दिख रहा है। ये एक शोरूम ज़रूर है और शोरूम वो खुला हुआ है, बाज़ार खुल गई है, लेकिन ये जो बिल्डिंग है पूरी तरह से बंद है। क्या बिल्डिंग में कोई है नहीं क्या इस वाली में? तो देखिए यहाँ पर अभी जो है कोई जवाब देने वाला भी नहीं है, लेकिन ये जो पूरी बिल्डिंग है एक तरह से सील है, समझ में आता है, क्योंकि बिल्डिंग के जो लोग हैं उनकी जवाबदेही तय हो सकती है। यहाँ पर जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, उनसे पूछताछ हो सकती है, क्योंकि कटघरे में है ये Oreva कंपनी। ये वो Oreva कंपनी वो कंपनी है जिसके जो जिसके पास में कॉन्ट्रैक्ट था, जिसको जिम्मेदारी दी गई थी बिल्डिंग के रखरखाव की, मेंटेनेंस की, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर कोई नज़र नहीं आ रहा है। मान यहाँ पर एक दो लोग और इनसे अगर हम बात कर सकते हैं, कोशिश करते हैं। भाई ये कंपनी अभी बंद है Oreva हाउस?
अभी बंद है दीपावली टाइम से।
आ, कब से बंद है ये? उसके बाद से बंद है। वैसे तो बाजार तो आज खुल गई है।
नहीं, वो अभी आया नहीं है ना।
वो नहीं आया। आपको पता है मोरबी जो घटना हुई थी उसमें?
नहीं विशाल।
देखिए अभी जो है ये आए नहीं है, जब से दीपावली के टाइम से बंद है तब से बंद है, जबकि बाजार यहाँ पर खुलने लगे हैं, दफ्तर खुलने लगे हैं, लेकिन ये कंपनी सवालों के घेरे में। ABP News यही सवाल पूछ रहा है कि जब बाकी लोगों को जो है से पूछताछ की जा रही है, हिरासत में लिया जा रहा है, तो जिम्मेदारी उन लोगों की भी क्यों नहीं तय की जा रही है जो लोग, जिन लोगों ने कॉन्ट्रैक्ट किया था, जिनको जिम्मेदारी दी गई थी आठ महीने से बारह महीने के बीच में इस का जो मरम्मत का काम था पूरा करने की। लेकिन क्या ऐसी जल्दबाजी थी कि इतनी जल्दबाजी में आठ महीने से पहले इसको खोल दिया गया, और जब जो ब्रिज पे लोग जा रहे थे उनकी संख्या सुनिश्चित करने के लिए कोई नियम कानून क्यों नहीं बनाए गए? तमाम ऐसे सवाल हैं। लेकिन जो लगातार तमाम लोग जो है, जो जिन्होंने अपनों को खोया है, मोरबी गांव के लोग, तमाम जो है गुजरात के अलग-अलग ज़िलों के लोग, विपक्षी पार्टियां सवाल ये पूछ रही हैं कि कहीं ये बड़ी मछलियों को बचाने की कोशिश तो नहीं की जा रही है। तो ABP News भी आपको लेकर आया है उस जगह पर जहां पर उस कंपनी का हेड ऑफिस है, लेकिन हेड ऑफिस कहने को तो बिल्डिंग ज़रूर है, लेकिन बिल्डिंग के तमाम रास्ते पूरी तरह से बंद हैं। सवाल यह है कि क्या वो लोग जिनके ऊपर जिम्मेदारी थी वो फिलहाल फरार हैं या जवाबदेही उनकी ना बने इस वजह से बचने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ABP News भरोसा दिलाता है कि सवाल पूछता रहेगा तब तक जब तक जवाब नहीं मिलता। सहयोगी कैमरा पर्सन मान के साथ अंकित गुप्ता, ABP News, अहमदाबाद।